नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश में आज एक दिन में जो है एक सौ अट्ठानवे नए कोरोना के जो है केस आए हैं और पाँच लोगों की आज कोरोना से मौत हुई है। तो कहाँ कहाँ के ये केस आए हैं और कहाँ के लोगों की मौत हुई है, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रही है। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपकी हिमाचल में कोरोना से पाँच और मौतें, प्रदेश भर में जो है एक सौ अट्ठानवे नए मामले जो है आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को कोरोना से पाँच और लोगों की मौत हो गई है। आईजीएमसी शिमला में शिमला के चक्कर निवासी कोरोना संक्रमित उनसठ वर्षीय व्यक्ति ने दम तोड़ दिया। कांगड़ा जिले में भी कोरोना से तीन लोगों की मौत हो गई है। सुजानपुर के तिरपन वर्षीय व्यक्ति और ऊना के इकहत्तर वर्षीय व्यक्ति ने दम तोड़ दिया। भटियात की पैंसठ वर्षीय महिला भी की भी मौत हो गई। मृतक महिला को बुखार की शिकायत के बाद सोमवार को जो है वो सीएचसी सीएचसी नूरपुर में भर्ती किया गया था, लेकिन मंगलवार को उसकी मौत हो गई। मंडी के बल्हा में मंडी में बल्हा के उनचास वर्षीय कोरोना संक्रमित व्यक्ति की भी मौत हो गई है। मृतक फेफड़ों की बीमारी से पीड़ित था। सीएमओ डॉक्टर जीवानंद ने इसकी पुष्टि की है। जिले में 24 घंटे के भीतर जो है कोरोना संक्रमितों की मौत जो है हो गई है। इसके साथ ही प्रदेश भर में जो है अब तक उनानवे लोग जो है कोरोना से जान गंवा चुके हैं। ऊना में कोरोना से भूतपूर्व सैनिक की मौत हो गई है। मरीज को पीजीआई चंडीगढ़ से टांडा टांडा जो है रेफर किया गया था, लेकिन उसने बीच रास्ते में दम तोड़ दिया। मृतक की कोरोना रिपोर्ट चंडीगढ़ के निजी अस्पताल में पॉजिटिव आई थी। वहीं प्रदेश में जो है मंगलवार को एक सौ अट्ठानवे नए कोरोना पॉजिटिव मामले आए हैं। कांगड़ा में उनचास, ऊना में पैंतीस, सोलन में तेरह, हमीरपुर में सात, सिरमौर में सोलह, शिमला में आठ, मंडी में पच्चीस, कुल्लू में ग्यारह, चंबा में पाँच, बिलासपुर में बारह और मंडी में सतारह मामले जो है आए हैं, नए मामले आए हैं। कुल्लू की बंदरोल सब्जी मंडी के पास गुजरात के सूरत के एक व्यापारी की मौत हो गई हो गई है। सोमवार देर शाम को बंदरोल में स्कूटी से गिरने के बाद उसे उपचार के लिए कुल्लू अस्पताल लाया गया, लेकिन रात तबीयत बिगड़ने के बाद उसकी मौत हो गई। मौत के बाद कारोबारी की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। एसपी कुल्लू गौरव सिंह ने कहा कि इसकी सूचना जो है परिजनों को दे दी है। जिले में चार नए मामले आए हैं। वहीं मंडी जिले में जोगिंदर नगर से 25 नए मामले आए हैं। ऊना जिले में एसएचओ समेत 35 नए कोरोना पॉजिटिव मामले आए हैं। इनमें पुलिस जवान, डीपीआरओ कार्यालय के दो कर्मी और डॉक्टर भी संक्रमित हैं। तो दोस्तों, ये थी अभी की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।